Friends, welcome to GMHS study classes. मैं हूं छवि सोनिया। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे स्टैंडर्ड 11th commerce के लिए blueprint for OC and BA। So second term exams जो आपकी टेंथ फेब से स्टार्ट हो रही है उसके लिए ये ब्लूप्रिंट है, as well as chapter wise weightage भी डिस्कस करेंगे और कौन से सेक्शन से कितने चैप्टर्स आपको प्रिपेयर करना है, ये सब कुछ हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं चैप्टर वाइज वेटेज। तो वन टू नाइन जो चैप्टर्स हैं उनके वेटेज इस तरफ है, आप देख सकते हैं। जैसे फर्स्ट चैप्टर का वेटेज फोर मार्क्स का है, सेकेंड चैप्टर का वेटेज थ्री मार्क्स का है, फोर्थ चैप्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं वन मार्क्स का वेटेज है, तो फोर्थ चैप्टर से आपको ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा। तो एक बार इस वेटेज के अकॉर्डिंग ही आपको स्टडीज़ करनी है और मैं सेक्शन में आपको कौन-कौन से चैप्टर्स प्रिपेयर करना है वो भी बता दूँगी। लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस ब्लूप्रिंट को फॉलो करने से पहले आप अपनी स्कूल टीचर से एक बार, अ, रिक्वेस्ट कीजिएगा और क्रॉस चेक करवा लीजिएगा कि वो gseb board वाले ही पेपर पैटर्न और ब्लूप्रिंट यूज़ कर रहे हैं या नहीं। यानी, अ, अगर आपके स्कूल टीचर्स इसे फॉलो नहीं करें तो आपको भी ये फॉलो नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मैं जो ब्लूप्रिंट दिखा रही हूँ वो gseb board की तरफ से जो वेटेज आया है उसके ऊपर से ही यहाँ पर ये वीडियो बनाया गया है, तो एक बार इस पॉइंट को ज़रूर ध्यान में लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। देखिए, सेक्शन ए आपका टेन मार्क्स का होगा, सेक्शन बी फाइव मार्क्स का होगा। टेन मार्क्स के यहाँ पर एम सी क्यूज़ होंगे सेक्शन ए में, सेक्शन बी में वन मार्क्स के five one liner question answers होंगे। वन मार्क ईच रहने वाला है सेक्शन ए और सेक्शन बी, यानी वन वन मार्क्स के ही क्वेश्चंस होंगे। एम सी क्यू भी वन मार्क ईच और जो वन लाइनर क्वेश्चन आंसर है सेक्शन बी में वो भी वन मार्क ईच। और इनके लिए जो चैप्टर्स प्रिपेयर करना है वो आपको वन टू नाइन सारे चैप्टर्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे। यहाँ पर ये हम नहीं बता सकते हैं कि किस चैप्टर में से कितने एम सी क्यूज़ आएंगे, तो आपको सभी चैप्टर्स के एम सी क्यू और वन लाइनर क्वेश्चन आंसर्स तो कर ही लेने हैं। उसके बाद अब यहाँ से आप कुछ चैप्टर्स स्किप कर सकते हैं, जैसे सेक्शन सी के लिए टेन मार्क्स का वेटेज है, टू मार्कर ईच क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी आपको अटेम्प्ट करना है फाइव क्वेश्चंस, सेवन क्वेश्चन पूछे गए होंगे, उसमें से जो भी फाइव आपको अच्छे से आ रहे हैं वो आपको अटेम्प्ट करना है। और पहले पांच आपको वही लिखने हैं जो आपको आते हैं। अगर आप एक्स्ट्रा भी लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, लेकिन फर्स्ट फाइव जो आपको एकदम अच्छे से आ रहे हैं, आप एकदम कंफर्म है कि हाँ ये एकदम राइट आंसर्स हैं, वही आपको लिखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो फाइव क्वेश्चंस और, अ, सेवन क्वेश्चंस कौन-कौन से चैप्टर से होंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये जो पांच चैप्टर है टू थ्री सिक्स सेवन नाइन, इनमें से सेवन क्वेश्चंस निकाले जाएंगे जिसमें से कोई भी फाइव आपको लिखना है। तो इन चैप्टर्स के टू मार्कर क्वेश्चंस आपको लर्न करने हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं सेक्शन डी, फिफ्टीन मार्क्स का रहेगा, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा।
यानी फाइव क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं, सेवन क्वेश्चंस दिए गए होंगे और ये सेवन क्वेश्चंस इन फाइव चैप्टर में से होंगे, one five seven eight nine. तो आपको थ्री मार्कर क्वेश्चन के लिए सिर्फ यही पांच चैप्टर्स रेफ़र करना है, ठीक है। इनमें से कोई भी फाइव क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ये एक बार अपनी टीचर से एक बार ज़रूर कंफर्म कीजिएगा। ये according to G S E B board blueprint है। अब देखते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लास्ट सेक्शन जो आपका होगा सेक्शन ई टेन मार्क्स का, इसमें फाइव मार्क का क्वेश्चन होंगे, यानी टेन मार्क्स के लिए आपको दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। दिए गए होंगे आपको तीन क्वेश्चन, कोई भी दो आपको अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन तीन चैप्टर्स आपको प्रिपेयर करने पड़ेंगे, सिक्स सेवन एट। ये तीन चैप्टर्स ऐसे हैं जिनमें से लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाते हैं फाइव मार्क के। लेकिन यहाँ से प्लीज़ किसी भी चैप्टर को स्किप मत कीजिएगा, तीनों चैप्टर्स अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, क्योंकि हमें नहीं पता कि तीन क्वेश्चंस यानी तीनों में से आप कौन सा पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टीचर्स पे डिपेंड करता है, इसलिए ये तीनों चैप्टर तो फाइव मार्क के लिए प्रिपेयर कर ही लेने होंगे आपको। सो फ्रेंड्स, बाकी सारे सब्जेक्ट के लिए भी ऐसे ही सेम blueprint अकाउंट, स्टेट्स और ECONOMICS की भी चैनल पर अपलोड हो चुकी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा। जो ACCOUNTS और स्टेट्स की प्लेलिस्ट है जिसमें सारे टेक्सचुअल सॉल्यूशन है, उसी में इन वीडियोस को भी इंक्लूड कर दिया है। टेक्सचुअल सॉल्यूशन के लिए आप वो प्लेलिस्ट रेफ़र कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो हेल्पफुल रहा या नहीं ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि एग्ज़ाम्स टाइम है तो आपके फ्रेंड्स की भी और हेल्प हो सके। मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.